Welcome friends, Microsoft Excel सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं और आज की ये वीडियो है Microsoft Excel 365 की। तो यहाँ पर रैंड और रैंड बिटवीन का फॉर्मूला आपको समझ में आता है, लेकिन यहाँ पर एक और चीज़ दी गई है, वो है Randarray. कैसे यूज़ करेंगे आइए समझते हैं एक बार। इज इक्वल टू का निशान लगाएंगे और यहाँ पर लिखेंगे R A N D rand, और फिर यहाँ पर एरे आपको Randarray आपको दिखाई देगा। अब ये 2019 में आपको नहीं मिलेगा, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। 2016 में तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, तो ये ऑफिस 365 में मिल जाएगा। हाँ, गूगल शीट में हो सकता है कि ये हो। तो यहाँ पर Randarray जो फॉर्मूला है उसे मैंने अप्लाई किया है। यहाँ पर कह रहा है रोज़, तो अगर मान लीजिए हमें चार रोज़ चाहिए तो यहाँ पे फोर लिख दिया। अब कॉलम्स कितने चाहिए हमें, कॉलम्स मान लीजिए छः चाहिए, ठीक है। इसके बाद कह रहा है मिनिमम, तो मिनिमम हमें फाइव चाहिए, मैक्सिमम क्या चाहिए, मैक्सिमम हमें टेन चाहिए, तो ये टेन कर दिया। और यहाँ पे दिया हुआ है इंटीजर, मैं यहाँ पे ज़ीरो लिख देता हूँ एग्जैक्ट के लिए, ठीक है। एंटर प्रेस किया, यहाँ पर देख सकते हैं कि ये डेसिमल में आ, लिख करके सारे नंबर्स आ रहे हैं, ठीक है, लेकिन ये सारे अलग अलग हैं, देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट हैं, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए एक बार यहाँ पर आते हैं और फिर से इसी फॉर्मूले को अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे वापस से मैं लिखता हूँ Randarray, ठीक है। ध्यान दीजिएगा लास्ट में हमने क्या लिखा था, वन लिखा था, ठीक है। यहाँ पर आए, यहाँ पे थ्री रोज कर देते हैं, कॉलम कर देते हैं फोर, मिनिमम कर देते हैं थ्री और मैक्सिमम कर देते हैं कितना, फाइव, ठीक है। ये कर दिया हमने। अब इस बार मैं क्या लिख रहा हूँ, वन लिख रहा हूँ, पहले ज़ीरो लिखा था, ठीक है, अब इस बार वन लिख रहा हूँ। एंटर प्रेस किया तो यहाँ पर देखेंगे कि होल नंबर्स ही प्रिंट होकर आ रहे हैं, ठीक है। तो आई होप कि बात समझ में आई होगी कि Randarray कैसे काम कर रहा है। अब यहाँ पर आइए एक बार चेक कीजिए, यहाँ पर जैसे ही आते हैं तो थ्री रोज़ की बात थी, तो रोज़ कितने हैं काउंट करिए, वन टू थ्री, ये थ्री रोज़ ही तो हैं, देख सकते हैं आप। कॉलम्स कितने हैं, कॉलम्स की बात हमने की थी कितने, ऊपर देखिए फोर कॉलम्स की बात की थी, तो यहाँ पे देखिए वन टू, ये थ्री और ये फोर, फोर कॉलम्स ही तो हैं, ठीक है। और बाकी यहाँ पर थ्री कॉमा फाइव यानी मिनिमम और मैक्सिमम की बात की गई थी, तो मिनिमम थ्री है, मैक्सिमम फाइव है, यही तो है। तो जैसे ही आप ज़ीरो देंगे वहाँ पर तो डेसिमल नंबर्स प्रिंट होंगे और वन देंगे तो होल नंबर प्रिंट होगा। आई होप की बात समझ में आई होगी। वीडियो पसंद आए तो शेयर करें। Thank you for watching this video.